हां भी आप हलो दोस्तों आप सभी का जुम्जोब इंडिया पे स्वागत हैं दोस्तों इस समय इस कंपनी वेकेंशी है उसका नाम है रूब पॉलिमर्स लिम्टेड कंपनी के बारे में जान लेते हैं कंप पॉलिमर्स लिम्टेड इस जॉइंट वेंचर ग्रीन फिल्ड प्रोजेक्ट विट्विन रूप ग्रूप ए लीडिंग मैनुफैक्ट्रिंग आप्रवार और प्लास्टिक आटोमेटिव कंपोनेंट्स आइन का मेंटिनेंस रिक्वाइड इस्किल्स है नोलेज आप मेकेनिकल इलेक्ट्रिक्यल यूटिलिटी एज वेल एज ओवराल प्लांट मेंटिनेंस इसके लिए दोस्तों इक्सपीरियंस जो आपको रहना चाहिए वो सेवन टू टेनियर्स का रहना चाहिए और एयाम दोस्तों डिप्लोमा बीटेक इन मेकेनिकल इलेक्ट्रिकल यह रेगुलर होना चाहिए आपका लोकेशन रहेगा आपका वरना गोवा सेल्रीज के लिए रहेगी शिक्स एल्पीय टू सेवन एल्पीय टू नाइन एल्पीय फोर डियम उसका नेक्ट जोब है दोस्तों आप डिस्पैश प्लानिंग एंड ट्रांस्पोर्टेशन एर्पी सैप जनरेटिंग इस्टिकर लेवेल मोनेटरिंग कस्टमर सेडियोल इक्सपीरियंस इसके लिए चाहिए फाइब टू सेवन एयर्स का इसके लिए क्वालिफिकेशन चाहिए बीकॉम बीबी एडिप्लो एक्स जोब है दोस्तों इसके लिए इसमें आपकी डेजिंगनेशन रहेगी जूनियर एक्सक्यूट्यू और डिपार्टमेंट रहेगा आपका डिस्पैश रिक्वाइड स्कील है असिस्ट है इन डिस्पैश प्लानिंग जी आर्यान एर्पी माइनेज इन्वेंटरी क्वालिफिकेशन रहना चाहिए दोस्तों बिकॉम बीबीए डिप्लोमा फूल टाइम लोकेशन इसमें रहेगी दोस्तों वरना गोवा शैलरी मिलेगी आपको 20-25 पर मंत डेजिकनेशन आपकी रहेगी सीनियर इंजिनियर की और डिपार्टमेंट रहेगा आपका क्यू एम इसमें आपकी लोकेशन रहेगी इंडिस्ट्रियल इस्टेट गोवा सरी इसमें मिलेगी आपको 35-40 के पर मंत उसका नेक्स जोब है डेजिकनेशन रहेगी आपकी इंजिनियर की उसका डिपार्टमेंट आपका रहेगा लैब टेशियन इसमें के लिए आपकी रिकॉर्ट स्कील है नोलेज आफ रो माटेरि काइलिब्रेशन इसके लिए एक्सपिरियंस रहना चाहिए दोस्तों टू से सिक्स इयर का क्वालिफिकेशन इसमें चाहिए बीस्टी एमस्टी केमेश्री डिप्लोमा बीटेक पॉलिमर और रबर से फुल टाइम का उसका इसमें जो लोकेशन रहेगी आपकी जॉब लोके टू मिश्टर भरत कॉंटेक नमबर है इनका डबल एट सिक्स डबल जीरो थी फाइट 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 और इमेल आइडी है hrcorp.manesher.grouppolymers.com दोस्तों इनका आइडी और फोन नमबर मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा तो आप वहाँ से इमेल आइडी एंड कॉंटेक नमबर ले सकते हैं दोस्तों का चैनल को आपने अभी तक सस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सस्क्राइब कर लें धन्यवाद